पर जब आप इनका अर्थ समझेंगे तो समझ आएगा कि दूसरों के लिए जीना ही सही जीवन जीना होता है और इस विवस्था को इस भावना को लौइंस क्लब इंटरनेशनल हमेशा से परिभाशत करता आया है हमेशा से समाज के लिए काम करने वाले लौइंस क्लब डिस्टिक्ट 321-21 केवल एक समाज से भी संस्था ही नहीं बलकि एक विचार है एक भावना है जिसके कारण लौइंस क्लब इंटरनेशनल डिस्टिक 321-21 हमेशा से समाज के लिए काम करता आया है आज इसे कड़ी में राजधानी लखनों के लौइंस क्लब लखनों विश्वास द्वारा एलजिको एलिगेंस में लौइंस क्लब इंटरनेशनल डिस्टिक 321-21 के डिस्टिक गवरनर मुकेश जैन की दिवंगत पतनी लौइंस लेडी आशा जैन की आठवी पुन्यत थी पर रक्तदान के साथ साथ पूर्ण स्वास से परिक्षन क्याम का आयोजिन किया गया जिसमें सैकडों जरुवत बंदर लोगों को शुगर, रक्तचाप, जाच करनी के साथ साथ डाइटीशिन, फिजीशिन और नीत्रे रोग विशिशग्य द्वारा उचित सलाह दी गई लोइन्स क्लब इंटरनेश्टर डिस्ट्रिक्ट 321-21 के जन से भी कारिक्रम पूस सराहा। इस मौकी पर उत्तर प्रदेश महिला आयोग की अर्धिक्ष बविता चौहान ने हमारे संयोगी गोरो शिवास्तों से खासवार चीत करते हुए मानित्ता का सही अर्थ भी बताया इस कारिक्रम के संयोजक लोइन्स क्लब इंटरनेश्टर डिस्टिक 321-21 के डिस्टिक्ट गवर्नर मुकेश जैन ने कहा कि ये कारिक्रम वो हर साल अपने साथियों के साथ करते रहे हैं। इस कारिक्रम के माध्यम से वो अपनी दिवंगत पतनी को सच्ची श्रधान जली द दिया गया। इस पुन्य कारिय में मल्टिपल काउंसिल के चेर्मेन अभिनव सिंग के साथ साथ लॉइन्स क्लफ इंटरनेश्टर डिस्टिक्ट 321-21 के सभी पूर्व गवर्नर सहक्डों लायन सदसे उपस से थे। ये भावे कारिक्रम लॉइन्स क्लफ लखनव विश्व के मारते हमसे जिसा भी देता है समर्पन भी करता और सासर बताता है कि जन्सेबा समासेबा बहुत जरूरी है आज भी लखनू द्वारा यहां पर बड़ा कार्णमार्ट केंप हैं और असहाय लोगों को बस्त बित्रन हैं इस मौक्ए पर हमाँसार भी हाल में ही उत्तप्रि जो राजनेतिक प्लेटफॉर्म है वो भी कही ना कही मेरे को समासेबा के लिए ही प्रेयरित करता है तो आज मैं इस पैसली मुकेश जी का धन्यवाद देना चाहूंगी लखनू लाइंस क्लब का धन्यवाद देना चाहूंगी कि जिन्होंने मुझे यहाज आमंतृत किया इतने शोव अपसर्वर कि जो यहां काफी बड़ी मात्रा माज बलड डॉनिट होने वाला है कैम चल रहा है आप देखके आए होएंगे और मेडिकल कैम भी है यहां जिसमें और आई कैम भी लगाया हुआ है जिसमें सारे यह चश्मे और यह सब मुफ्त में देंगे लोगो तो क्योंकि बहुत सारे नीडी लोग हैं जो हमसे थोड़ा सा कमजोर वर्क के लोग हैं या जिनकी हम मदद कर सकते हैं या जो भी है तो मुझे लगता है कि ऐसे कामों से लोगों को प्रेड़ना लेना चाहिए और अगर किसी लाइक कोई व्यक्ती है तो जरूर दूसरों की मदद करना चाहिए अब मेरा मानना है कि अपने लिए तो सभी जीते हैं जब दूसरों के लिए जीते हैं तो शायद उसमा आनंद कुछ और आता है तो मुझे लगता है कि इस तरह के काम होते हैं तो सभी को बहुत खुशी भी मिलती है सब को पता नहीं कितने चेहरे होंगे कि जो आज यहां से मेंगे जिन को बिमार होंगे उनको दवाया या जिसको आई केमप में चश्में या जो यहां से लिए जए जाएंगे कि उनके चैहरे पर पड्लिश ञोई होगी तो वो देख चैना आपको आननन्द मिलता है न वह एक अलगी तरह का है यह जो बार समाच सेवा को हमें यह भी देखा है कि आ अपने महिला आयों कर तमाम गटविडियां चलती रहती हैं क्या मानके चले कि समाच से आप जुड़ी हुई है तो ऐसी कुछ अलग गटविडी उट्पर मेला आयों की भश्मिन आयुट करेग अंट्री थे लिखिया महिलाओं के लिए समाच के लिए उन असाहाई महिलाओं के लिए जो आज भी प्रचित है परिषान. तो बिल्कुल आपने सवाई कहा कि महिला की अध्यक्षू लेकिन मैं मानती हूं कि कहीं जरुत मन्द महिलाओं के लिए जहां मैं सहीव कर सकती हूं जो किसी भी तरह से कमजोर है या जो कहीं नहीं कर पाती है तो मेरे लिए वह भी समासेव का काम करेंगे और निश्यत रूप सब्सक्राइब नंबर है पर अभी उधनी पहुंच नहीं पाती है कि इतना टिपिकल प्रोसेस रहती है कि महला भी परिशान हो जाती है और आंदनी परिशान होते है कोई ऐसा नंबर रिया जाए जो कि 2027 चले और सोखमता हो आप तब पहुंच आसान हो और की समस्ता का समन करना होगा तो निशीत रूप से मुझे लगता है कि मेरे रहते हुए मैं कोजिश करूँगी कि कहीं किसी को कोई परिशानी नहों और रहा सवाल मेरा तो मेरा भी खुद परसनल नंबर भी 24 आवर्स ओन रहता है ऐसा नहीं कि कहीं आफ का तो हैं कोई कौजी नहीं है मैंने कि मेरे घर के दर्वाजे 24 घंटे खुले हुए हैं किसी भी जरूरत मन महिला के लिए और मैं खुद 24 घंटे अबलेबल हूँ मेरी टीम पूरा सब के लिए काम करेगी तो क्यूंके मैंने राजनीती को भी समाज सेवा के रूप में ही सुविकार किया है तो इसलिए जहां भ अब के समाज से भी करक में यहां पर आएं थी यहां पर मेला को परिसार होने की जववत नहीं है कि बबिता चोहां आ जो हैं और ने कहा है कि नंबर और यह खुद का नंबर भी हां पर जारी होगा उनने से बात करें और मेरे घर के दरौजी दिरोजी उनकी समश्याव और खुले हुए आए और उनका निस्तान करेंगे जो ब्योस्ता चल नहीं उस ब्योस्ता से कोई नाता नहीं पर जो ब्योस्ता अब लागू होगी वह अपनेया मेतिहास बनेगी देखिए यह एक हमारा क्लब जो है हर साल लगाता है आज मेरी मिसिस आशा जैन की पुर्णिती थी देख हुई थी उस समय हमको बहुत इसको चार-पांच महीने लगातार ब्लड की जरुत पढ़ी थी हाफते में दो वार प्लेट्रेट्स ब्लड की जरुत पढ़ती थी और चुगे मैं लाइस में बहुत एक्टिव हूँ और तब मुझे किसी भी बिना किसी इंट्रप्शन कि रगलर ब्लेड मिलता रहा विदाओर किसी डोनेशन तो अब लगता है मैंने बहुत करा है तो उसका कुछ कर्ज उतार दू तो इसलिए हर साल वैसे तो रेगलर चलते रहते हैं कैम समारे बट आज स्पेश्ट्री में यह कैम दामारा क्लब लगाता है और उसकी याद ता कि जो पीडित लोग अभी भी हैं उनके लिए राशन पानी और कंबल हम यहां से तीन-चार गाड़ी फ्लैग आफ कराने के मूड में हैं कि डिरेक्ट यहां लखनों से जाए गोंडा बल्लामपुर बहराई और खटीमा हमारा चेत्र है उसमें जाएंगी और जब भी कहीं क किसकी सेवा में हम आजा है यह कैंप इसीन लगा है कि जितने यहां पर वर्कर्स हमारे हैं यह समझें साड़े 300 फ्लैट हमारे एवरेज 2-3 भी हुए तो 7-800 वर्कर्स हुए उनका चेकप होना है उनको अगर कोई जरूरत पढ़े की चश्मे की तो चश्मे भी दिये जाएं कि अगर हैं सही करें आप लाइंस बिल्कुल अलग है क्योंकि हम कोई राजनितिक नहीं हम सिर्फ सर्वेस और सर्वेस भी जरूरते हमारा नारा है वी सर और मेरा नारा है सर्विज्वाए हैं आजी खुशी कोई भी काम करिए हाजी कुशी कीजे जो दिल को अच्छा लगे जो दिल को अच्छा ले करिए जिसमें आपके आत्मा को संतुष्टी मिलती है और सही में आप किसी की भी अगर एक किसी बूड़े को आप सड़क भी पार कराएंगे ना जब पार कराके निकलेंगे तो आपको खुद एक महसूस होगी फील कि आपने बहुत बड़ा काम किय actively गोबनेख तो मेरा तो यहीं कहना है कि जब कहीं जरूत हो और कर सकते हैं अगर हम सक्छय में कर सकते हैं तो विलकुल करना चाहिए हमारा हर साल का एक्टिविटी बंडारा ब्लेट डोनेशन कैम और सारी चीज़ें देशी में की जाती है यह मुकेश जैन भी हमारे तो है लाइन गवर्नर जिस्टिक गवर्नर उनकी तरफ स्वावजी तो रहता है आज का दिन बहुत महात्पोड है आज लाइन क्लब विश्ट्वास ने अपने तीन नए क्लबों के साथ मिलके एक संयूत रूप में अभ्यान चला के आज सेवा का बहुत बड़ा आयोजन किया है जिसमें पुराने कपड़े भी बाटे जा रहे हैं ब्लड भी डोनेशन किया फिलाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देख्श दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहें सी यूस भारत हर खबर आपके साथ आपके हाँ